राधर राधा वीवर्स आज मैं आपको यह बाला डिजाइन बताऊंगी है और और इस सीधी तरफ से गार अप लिटी तरफ से ऑनारा ऐसे देखेगा कि दरेज Banana के बना सकते किसी भी स्टर में डालकर बना सकते हैं लेडीश जृतर स्टर किसी आप 8-5 पंदे आठफंदे करके पूरा डिजाइन बना हुआ तो इसे बनाने तो ये सारे फंदे सीधे बुने जाएंगे उसे, ये चार सलाईयों कटे जाएंगे, तो ये पूरे फंदे हम इस तरीके से सीधे बनाएंगे, ओल्ठी सलाई ये और उल्ठी सलाई पर हम डिजियन दिजान बनाएंगे तो पहला फंदा उतार लेंगे, और इसले ओल्टा बनाएंगे, उसमें दौ बार धागा लपेटेंगे, ऐसे एक, दूट, उसके बार फिर एक, दूट, कि यह ती सारे फंडे जितने विय उन समयं दो दो बार धागा लपेड़ के पूरी सलाइब बनाईए उल्टी सलाइब okay पूरे फंद है एक बार दो बार एसे धागा लपेड़ेंगे फिर फंदा बुल लेंगे उल्टा तो ये पूरी सलाई इसी तरीके से बनाते हुए कम्प्लीट करेंगे और लास्ट में एक फंदा बचा इसको हम बुन लेंगे उल्टा पहला फंदा सीधी सलाई है इसको उतार लेंगे अब जो फंदे हमने जिन में दो दो बार धागा लपेटा था इनको खोलेंगे इसे एक, दो, तीन, चार, चार फंदे खोलेंगे अब हम इस सलाई पे फंदे लेंगे तो अब हम इन दो फंदो को पहले निकालेंगे और इनको ट्विस्ट करेंगे ऐसे दो फंदे निकाले और दो फंदे इधर से फिर इसी सलाई पर लेने के बाद में फिर इनको बुन लेंगे ऐसे सीधा एक इसको दो फिर दो फंदे बाद में ऐसे बुनेंगे तो ये चार फं पर पंदे निकलेंगे एसे खोलेंगे इन अब हम इन फंदों को पीछे की साथ से निकालेंगे और इन दो फंदों को लेफट निडल पर लेकर और दोनों असे पहले इनको बुनेंगे, उसके बाद ये दो फंदे बनाएंगे तो हमारा हमने इस तरीके से चार फंदे हमारे थे इनको हमने एक इस साइड में मोड़ा फिर इधर फिर चार फंदे खोले फिर इनको दो फंदों को इधर मोड़ा दो को इधर मोड़ा यह आठ फंदों का डिजायना आठ फंदों की डिप भी बनेगी उसके बाद फिर हमें च तो चार फंदे खोलें Totally A डो 304 चार पपिंशे के लिए अडियर हम पिर कि कुर्चे से लेके ऐसे फंदे लेंगे और यूंध हानु को लेटम भी लेके दोनु फंदे एक एक करके सीधा भूनेघा ईसे एक खी दो फंदे गुणाएं कि शार फंदे हम नगा बुल लीए उसके बाद फिरे चार फंदे खुलें जैus और अब हम इन दो फंदों को इस साइड में लेंगे दो फंदों को इधर मैं अाँ सिर्ड़ पहले बंदें गे उसके बाद इन दो फंदों नें ग़ीयों। तो यह हमारी इस तरीके से यह सलाई पन गई है। मिर्णे सक तो जैसे यह हमसिंद गवर यह तो यह पूरी सलाई उल्टी बननंगी ऐसा है। सारे फंदे बनाएं गगए। सीधी सलाई पूरी सीधी जाएगी पूरी सलाई सीधी बुनते हुए पूरी सलाई कम्प्लीट करेंगे सारे फंदे सीधी बनाएंगे उल्टी सलाई में फिर से डिजाइन बनेगा तो यह डिजाइन हमारा ऐसे दिखने लगा आई है उल्टी सलाई में फिर उसी तरीके से जैसे नीचे की सलाई बनाए थे तो हम इनको ऐसे इस फंदा हम ऐसे डवल वार हर फंदे में ऐसे निकालके बनेंगे एक एक फंदे में दो दो बार धागा लपेट के पूरी सलाई कम्प्लीट करेंगे तो हम इसी तरीके से पूरी सलाई बनाएंगे हम लास्ट में एक फंदा ऐसे पिशी बुर्टा बुनी चाहें, अब हम फिर इन फंदों को खोलेंगे, तो पहले चार फंदा खोलेंगे, एसे एक, तू तेन, चार, चार फंदे खोल गये, पहले हमने इस साड में इसे ट्विष्ट किया था अब हम इन फंदों को इस साड में ट्विष्ट करेंगे ऐसे गुमाएंगे पहले इधर था अब इधर गुमाएंगे तो अब पहले इन फंदों को दो को बुनाएंगे इसे बुन लेंगे सीधा और फिर इन दो फंदों को सी दर लाएंगे और इसके बाद पहले पहले डो फंडों को बना इसके बाद दो Birda बंढ़ह तो ऐसे रिजेंл बना उनके लें तो इसके बाद फिर पहले इन चार फंडों को लेंगे तो पहले इन तरीके से इनको मोड ले कि इन दो फंदों को बुन लेंगे एक दो टीन चार पंदे लिए उसके बाद आप हम पहले इन दो फंदों को लेंगे इधर फिर दो फंदे इस साइड में लेंगे कि पहले इन दो फंदोग को बुनेंगे प्र इन दो फंदोग बुनेंगे के इस तरीके से बनेगा यह डिजाइन हमारा ऐसे बन गया है पहले हमारी हिदर उसके बीचमे उसके से डिब्बी जैसी बन गई सिनल आव इसके उपर फिर समय इस तरीके से एक एक फंदे में दो बार बनाएंगे सीधी चेया है में और यह इंधर नर अपन भाद में इंधर और बहुत को दूसी तरफ मुड़ेगा तो ऐसे ही इसको हमने बनाया है तो जैसे हमने बनाया है पहले इधर मुड़ा फिर इसके उपर पर इसके उपर इस तरीके से डिब्मियां सी बनती हुई जाएंगी तो ऐसे ही हमने इसको बनाया है तो आपको डिजाइन कैसा लगा मेरे बताने का त पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक से चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें धन्यवाद